barish me gareeb maa ke ghar aayi ameer betiyan. हे भगवान, अजी जल्दी से हंडिया हटाइए वरना ये सारा बारिश का पानी इसमें भर जाएगा।
भाग्यवान, मैं यहाँ से नदी का पानी बाहर कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ से हट गया तो नदी का पानी हमारे घर में आ जाएगा।
हे भगवान, इस बारिश ने तो नाक में दम कर दिया है। बहुत तेज बारिश हो रही थी, ऐसे में किशोर और शांति के घर में पूरी तरह से पानी भरने को था। कहीं से छत टपक रही थी तो कहीं दीवार टूटी हुई थी। उनके घर के बाहर ही नदी बहती थी जो कि बारिश की वजह से भर चुकी थी और किशोर उसके पानी को घर में आने से रोकने में लगा हुआ था।
हे राम, अब मुझसे यह पानी और नहीं फेंका जाएगा। बस बहुत हुआ।
अजी छोड़ दीजिए ये बाल्टी, कोई बात नहीं ससुरा, कितना पानी आ जाएगा, बाद में साफ कर देंगे। वैसे भी कौन सा घर सूखा पड़ा हुआ है, जहां देखो वहीं से बारिश अंदर आ रही है। शांति ने किशोर को वहां से हटा दिया। दोनों पति पत्नी की उम्र हो चली थी, जिसकी वजह से वो दोनों काफी थक गए और अपनी चारपाइयों पर बैठ गए। कुछ ही देर में पूरे ही घर में बारिश का पानी आने लगा। दोनों पति पत्नी ने किसी तरह से उसे काबू किया और वो बारिश के रुकने का इंतजार करने लगे। हे भगवान, पता नहीं कितनी देर बाद ये बारिश थमेगी।
भाग्यवान, मुझे तो भूख लग रही है, जो भी बनाया है दे दो।
शांति और किशोर दोनों खाना खाने को बैठ गए। बेचारे दोनों ही पति पत्नी ने जैसे ही डलिया से रोटी निकाली तो वो पूरी पानी में भीग चुकी थी। सब्जी में भी पानी भर गया था। अपने ऐसे हालत देखकर शांति की आंखों में आंसू आ गए और वो अपनी बेटियों को याद करने लगी। क्या किस्मत है अजी, मैं सोचती हूँ कि हमारी बच्चियां तो खुश होंगी ना, जब से शादी हुई है बस एक बार ही वो घर आई हैं।
वो तो खुशी होगी, बड़े घरानों में उनकी शादी हुई है, अच्छे पति मिले हैं, तो और क्या चाहिए।
सही कहा, तभी तो उन्हें मायके की याद नहीं आती है, वरना परेशानी में तो चाहे माँ बाप अमीर हो या गरीब, उन्हीं के आंचल में सुकून मिलता है। दोनों माँ बाप अपनी बच्चियों को याद करने लगे। वहीं दूसरी तरफ उनकी बेटियां अपने अपने ससुराल में बिजी थी। तरुण, आजकल तो ऑफिस में बहुत काम चल रहा है, मैं तो थक गई हूँ।
मैं जानता हूँ रीना, तुम्हें आजकल बहुत काम करना पड़ रहा है, लेकिन अगर हमने अब मेहनत नहीं की तो हो सकता है कि इसका पछतावा हमें जिंदगी भर उठाना पड़े। इसीलिए बस कुछ दिन और तुम मेरा साथ दे दो, उसके बाद मैं वादा करता हूँ जैसे ही काम का लोड कम होगा हम कहीं घूमने चलेंगे।
तरुण ने रीना से वादा कर दिया। वहीं दूसरी तरफ रीना की बहन ज्योति का भी अपने ससुराल में यही हाल था। राहुल, मुझे अभी कितने दिनों तक ये सभी काम करने पड़ेंगे? आपके बुआ जी के परिवार वाले तो जाने को तैयार ही नहीं हैं।
बस कुछ दिन और कर लो ज्योति, बुआ जी जब भी आती हैं तो इतने ही दिनों तक रुकती हैं।
जब देखो बस चाय बनाते रहते हो, सभी अपनी अपनी फरमाइशें रखते रहते। मैं तो सारा दिन कामों में लगे लगे थक जाती हूँ।
अच्छा बाबा, ज्यादा गुस्सा मत करो, बुआ जी चली ही जाएंगी और मैं वादा करता हूँ जब बुआ जी चली जाएंगी तो तुम्हें भी कहीं घुमाने ले जाऊंगा।
पक्का?
पक्का।
ज्योति और रीना दोनों ही अपने ससुराल में बेहद बिजी थी, इसी वजह से उन्हें अपने मायके का ख्याल भी नहीं था। वहीं मायके में दोनों माँ बाप रोजाना कड़ी आंधियों और बारिश से जूझ रहे थे। तेज तेज बारिश और तूफानों की वजह से शांति और किशोर के घर का टॉयलेट और बाथरूम भी टूट चुका था, क्योंकि वो कुटिया के बाहर बना था। दोनों पति पत्नी की हालत खराब हो चुकी थी। रोजाना बारिश में भीगने की वजह से उनकी तबीयत भी बिगड़ रही थी। आछू!
शांति, लगता है कि तुम्हें सर्दी हो गई है।
नहीं नहीं, मैं ठीक हूँ। आछू!
अरे नहीं, तुम्हें तो सच में ही शायद सर्दी लग गई है। हे भगवान, बस आज कोई खतरनाक बारिश ना हो।
किशोर और शांति दिल से ऐसा चाहते थे कि कोई बारिश ना आए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। शाम होते होते फिर से काले बादल गहराने लगे और बहुत तेज बारिश हुई। बारिश की वजह से गांव में थोड़ी थोड़ी सी बाढ़ भी आ गई थी, जिसकी वजह से सभी के घरों में पानी भर गया था। किशोर और शांति के घर में भी चारपाई के पायों तक पानी था और उनका पूरा घर भी जगह जगह से टपक रहा था। लेकिन दोनों पति पत्नी मजबूर थे, वो चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते थे। लगातार बारिश में भीगने की वजह से दोनों पति पत्नी बीमार पड़ गए थे, इसीलिए बस वो अपनी चारपाइयों पर ही लेटे हुए थे। अजी आपकी चिलम बारिश में बह जाएगी, उसे पकड़ लीजिए।
बहने दो शांति, अब अगर जिंदगी रही तो ही तो चिलम पिएंगे। आ आ।
ऐसी बातें मत कीजिए ना।
शांति देखो कितनी अच्छी बारिश हो रही है, हम पर पानी टपक रहा है, इसको महसूस करो। क्या पता कल को हम इस कुदरत को महसूस करने के लिए जिंदा ही न रहे।
ऐसी बातें मत कीजिए ना। दोनों माँ बाप दुखी थे, उनकी तबीयत भी खराब थी। ऐसे ही बातें करते हुए उनकी रात बीत गई। ऐसे ही अगला दिन निकला और वो भी गुजर गया। शांति और किशोर ने कुछ नहीं खाया था, उनकी हड्डियां निकल चुकी थी। ऐसे ही दिन बीत रहे थे और एक दिन जब दोनों बेटियों को समय मिला तो उन्होंने बात करके अपने घर आने का फैसला किया। दीदी, मैं सोच रही थी कि क्यों ना हम एक साथ मायके चलें, वैसे भी हमें गए हुए बहुत दिन हो गए हैं। माँ बाबा भी हमें देखकर खुश हो जाएंगे। तू सही कहती है, मेरा भी कहीं जाने का मन था, तो चल साथ में घर ही चलेंगे। कई दिनों से मेरे घर में मेहमान आए हुए थे, आज वो भी चले गए। मैं भी बिजी थी, लेकिन अब मुझे भी थोड़ा सा टाइम है। दोनों बहनों ने फोन पर प्लान को पक्का किया और उसी दिन वो अपने मायके आने को निकल गई। दोनों एक साथ ही अपने घर के दरवाजे पर पहुंची। अपने घर की बारिश से बर्बाद हुई हालत देख उनकी आंखें फटी की फटी रह गई। दीदी, ये सब, ये क्या हो गया? हमारा घर ऐसा कैसे? दोनों बहनें जल्दी से अपने घर के अंदर भागती हुई गईं। अंदर जाकर उन्हें और हैरानी हुई। उनके माँ बाप चारपाइयों पर बेसुध से पड़े थे। माँ! बेटा, रीना बेटा, ज्योति भी, तुम आ गई।
हाँ माँ, हम आ गए। हाँ आप आप उठिए, ये सब क्या हो गया? आपकी हालत। चलिए, दवाई लेने चलिए। रीना और ज्योति ने उन्हें खड़ा किया, लेकिन उनकी हालत ऐसी नहीं थी कि वो कहीं जा पाते, इसीलिए उन्होंने घर में ही डॉक्टर को बुलाया और अपने माँ बाप को दवाई दिलवाई। दवाई खाने के बाद वो दोनों थोड़े से होशियार हुए और उन्होंने अपनी बेटियों को अपने ऊपर बीती हुई घटनाओं के बारे में बताया, जिन्हें सुनकर दोनों बेटियों को अपने होने पर बेहद दुख और शर्मिंदगी हुई, लेकिन वो कुछ बोली ही नहीं। ऐसे ही शाम को फिर से बारिश आई और उन्होंने भी अपनी आंखों से सारा मंजर देखा। अरे दीदी, जल्दी से वहां से चूल्हा हटाइए वरना ये पूरा भीग जाएगा। हाँ हाँ, अरे नहीं, यहाँ से भी पानी टपक रहा है। हे भगवान, माँ बाबा, यहाँ तो घर में बाढ़ सी आ रही है। तुम तो आज ये सब देख रही हो, हम तो हर रोज इसी सब को झेल रहे थे। पूरे घर में आज भी चारपाई तक पानी था। दोनों बेटियां ये मंजर देखकर हैरान थी। किसी तरह से रात कटी और अगली सुबह। आज हमें हमारे लड़की होने पर दुख हो रहा है। सही कहा, अगर हमारी जगह माँ बाबा का कोई बेटा होता तो वो इन्हें कभी इतनी परेशानी होने ही नहीं देता। हम लड़कियां हैं ना, इसीलिए हम अपने माँ बाबा का ख्याल नहीं रख सकती हैं।
नहीं, ऐसा नहीं है। लड़का लड़की जैसा कुछ नहीं होता। बेटियां भी अपने माँ बाप का ख्याल रख सकती हैं, उनका सहारा बन सकती हैं।
अपने बाप की बात सुनकर दोनों बहनों में हिम्मत आई और अपने माँ बाप की सहूलियत के लिए उन्होंने अपने पतियों से बात की।
ठीक है ज्योति, तुम्हारे माँ बाप मेरे भी माँ बाप हैं और मैं उनके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ।
राहुल और तरुण ने मिलकर अपनी बीवियों के कहने से अपने सास ससुर के लिए उसी गांव में एक पक्का घर बनवाना शुरू किया। जब तक घर में काम चला तब तक रीना अपने माँ बाप को अपने घर ले आई और घर बनने के बाद किशोर और शांति अपने ही गांव में पक्के घर में चले गए। वो घर काफी ऊंचा और पक्का बना हुआ था, जिसकी वजह से अब बारिश में भी उन्हें कोई परेशानी नहीं हो रही थी और अब दोनों माँ बाप खुशी खुशी रह रहे थे।